हेलो गाइस, क्या हाल चाल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pacific Accounts में। आज हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 20 financial statements के क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13 एंड 14। लास्ट वीडियो तक हमने सीखा था कि हमें trading account कैसे करना है, ग्रॉस प्रॉफिट कैसे करना है, सीओजीएस कैसे करना है, ठीक है, सेल्स की वैल्यू कैसे निकालनी है, ये हमने सीखा था। आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और साथ में आज हम बैलेंस शीट भी कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो इस चैप्टर का जितना भी बेसिक है आज के वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। सो क्वेश्चन नंबर 10 तक हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन देखना है तो जाके देख सकते हो इस चैप्टर की प्लेलिस्ट से। प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। कोई भी क्वेरी होती है ज्वाइन कर सकते हो आप हमारा Telegram group Pacific Accounts, link video के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। इस ग्रुप का भी वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के पास, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट कर दो। तो देखते हैं, सबसे पहले हम format of profit and loss account. ठीक है, फॉर्मेट बस इतना ही है जितना आपको दिख रहा है। क्या आपको ये याद करना है? बिल्कुल याद मत करना, ठीक है, याद करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको लर्न करना कोई जरूरी नहीं है। देखो, एक्सपेंसेस होते हैं अपने पास और इनकम होती है। हमने देखा था हमें ना सिर्फ दो ही अकाउंट बनाने, एक्सपेंसेस और इनकम के लिए दो ही अकाउंट बनाने, trading account and profit and loss account, trading and profit and loss account. देखो, जो एक्सपेंसेस थे डायरेक्ट थे वो सारे कहां चले गए अपने पास? ट्रेडिंग में। बचे कौन से? इनडायरेक्ट। कौन से खर्चे बचे? इनडायरेक्ट। तो इनडायरेक्ट कहां चले जाएंगे? पी एंड एल में। कोई भी इनकम ट्रेडिंग में नहीं गई थी, सिर्फ एक सेल्स गई थी, इसके अलावा कोई भी इनकम नहीं गई। तो जितनी भी सेल्स है वो कहां जाएगी? पी एंड एल में। तो बस हमें क्या याद रखना है, हमें सिर्फ ट्रेडिंग को याद रखना है, उसके अलावा जो कुछ भी है, जो कुछ भी, जितने भी खर्चे, जितनी भी इनकम, सब कहां आएगी? पी एंड एल अकाउंट में। एक्सपेंसेस का डेबिट होगा, इनकम का क्रेडिट होगा, हमें ऑलरेडी पता है ये बात। ठीक है, तो सबसे पहले हमने लिखा by gross profit balance BD. ये ग्रॉस प्रॉफिट कहां आया? trading account से। अगर ग्रॉस लॉस होता तो सर वो डेबिट साइड आ जाता, transferred from trading account. Clear है? सबसे पहले हम इनकम देख रहे हैं। जो भी इनकम आप सोच सकते हो ना, सारी इनकम यहाँ पे है। Rent from tenant, rent credit, discount received, discount, commission received, interest on investment, dividend on share, bad debts recovered, profit on sale of assets, income from other source और मिसलेनियस इनकम, और कोई भी इनकम बच गई तो ठीक है, सारी इनकम पी एंड एल के अंदर आएगी। इनकम को याद रखने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। सारी इनकम, जहां से भी पैसा आ रहा है अपने पास, जहां से भी इनकम हो रही है, सब कहां जाता है? पी एंड एल अकाउंट में जाता है। ठीक है, उसके बाद खर्चे। अब खर्चों को ना डिफरेंट कैटेगरीज में बांटा इन्होंने। एक तो बांटा ऑफिस एक्सपेंसेस, देन आया सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस, उसके बाद आया अपने पास मिसलेनियस एक्सपेंसेस। तीन तरह के आए, कौन कौन से? Office, selling, distribution and the miscellaneous expenses. ठीक है ना, तीन तरह के खर्चे हो गए। तो सेलिंग एक्सपेंसेस में क्या क्या आता है, सिर्फ है ना इनको एक बार देख लेना कि आपको पता रहे कि ये पी एंड एल का आइटम है, बस सिर्फ इतना याद रखना।
लर्न करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आइटम्स को बिल्कुल सीरीज में याद करना कोई जरूरी नहीं है, बस इतना सा एक बार देख लो कि हाँ ये आइटम पी एंड एल में जाता है बस। जैसे सैलरी, सैलरी एंड वेजेस, देखो ट्रेडिंग में हमने एक वर्ड देखा था wages and salaries, wages and salary, और यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है salary and wages, salary and wages. तो भाई यहाँ ना कंफ्यूज मत होना, मैं पहले ही कह रहा हूं आपको, अगर वेजेस पहले लिखा हुआ है तो ट्रेडिंग में गया, क्योंकि हम मान के चलते हैं कि इसके अंदर डायरेक्ट एक्सपेंसेस वेजेस ज्यादा है। सैलरी अगर पहले लिखा हुआ है सैलरी एंड वेजेस तो ये जाएगा पी एंड एल में, हम मान के चल रहे हैं कि इनडायरेक्ट खर्चा सैलरी का ज्यादा। Rent rates and taxes, printing stationery, postage, lighting, insurance premium, telephone charges, legal charges, audit fee, travelling expense, establishment expense, trade expense and the general expenses, ये सब किसके पार्ट है अपने पास? ऑफिस एक्सपेंसेस के, पी एंड एल के पार्ट है। Carriage outward, carriage on sales, advertisement, commission, brokerage, bad debts, export duty, packing charges, delivery van expenses, table expenses, discount allowed, repair, depreciation, interest debit, bank charges, establishment, entertainment expenses, conveyance, donation, charity, loss on sale. और लास्ट में जो बैलेंसिंग फिगर आएगा वो क्या हो जाएगा? नेट प्रॉफिट। और यहाँ पे अगर बैलेंसिंग फिगर आया तो क्या हो जाएगा? नेट लॉस। याद मत रखना, सिर्फ एक बार इनको जल्दी से देख लो, बस आपको इतना लर्न हो जाए कि हाँ ये आइटम पी एंड एल में देखा था कहीं, बस इतना बहुत है, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन देखिए, अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे बनाना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अच्छा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के हेडिंग में क्या लिखना है? Profit and loss account for the year ending, ठीक है। फॉर्मेट वही, पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट, बस फॉर्मेट यही चलना है अपने पास, ठीक है ना। तो प्रिपेयर करना है profit and loss account for the year ended thirty first March twenty three for the following particulars. एक ना पेंसिल अपने पास रखना, इस क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन एक आज एक क्वेश्चन आएगा उसके बाद से हमें पेंसिल की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, क्यों पड़ेगी वो मैं बता दूंगा। देखो तो सबसे पहले प्रॉफिट एंड लॉस में क्या क्या, general expenses, charity, office lighting, low charges, advertisement, bank charges, commission, rent rates and taxes, interest on investment, sundry income, indirect expenses, printing and stationery, gross profit, carriage outward, office expense, fire insurance premium, telephone, establishment, miscellaneous, discount received, traveller salary, repair and commission credit. सारे के सारे खर्चे, कोई भी एक भी खर्चा आपको ऐसा दिख रहा है जो ट्रेडिंग का हो? नहीं है, कुछ सब कुछ नहीं है, तो सारे खर्चे पी एंड एल के डेबिट, इनकम पी एंड एल की क्रेडिट, ठीक है। चलो सबसे पहले फॉर्मेट करते हैं, क्या लिखेंगे? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। क्या हम शॉर्ट में लिख सकते हैं इसको? देखो मेरी तरफ से लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पी एंड एल अकाउंट अगर कंप्लीट लिखना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट वो भी लिख सकते हो। फॉर द ईयर एंडिंग, कौन सा साल अपने पास भाई ये? थर्टी फर्स्ट मार्च 2023। आपकी बुक में हो सकता है कुछ और हो, ठीक है। तो सबसे पहले अपने पास फॉर्मेट आएगा पर्टिकुलर, देन अमाउंट, फिर से पर्टिकुलर और अमाउंट, बस खत्म। इतना ही काम है इस फॉर्मेट में, पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट।
थोड़ी सी मेहनत लगेगी कि आइटम बहुत सारे लिखने। तो क्वेश्चन को स्टार्ट कहाँ से करते हैं हम? ग्रोस प्रॉफिट से। ग्रोस प्रॉफिट किस साइड आता है? क्रेडिट साइड आता है। तो यहाँ लिखेंगे by gross profit transfer from, कहाँ से ट्रांसफर किया हमने इसको? trading account से। Transfer from trading account, transfer from trading account seven lakh sixty nine thousand. ये हो गया अपने पास। टिक करते चलना। उसके बाद आप किसी भी साइड से उठा लो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। यहाँ पे कैरिएज आउटवर्ड उठा लो या फिर यहीं से उठा लो जनरल एक्सपेंसेस ट्वेल्व थाउजेंड टू जनरल एक्सपेंसेस। मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूं इसको, आप लोग कंप्लीट लिख लेना, ट्वेल्व थाउजेंड। उसके बाद चैरिटी थ्री थाउजेंड, चैरिटी के बाद office lightning five thousand, low charges five eight double zero, advertisement fourteen two hundred, bank charges one two double zero. अब देखो ये मत बोलना कि सर हमें पता कैसे चलेगा कि डेबिट आएगा क्रेडिट, खर्चे हैं डेबिट, इनकम है क्रेडिट, ठीक है। उसके बाद commission seven thousand, rent rates and taxes thirty thousand, interest on investment, ये इनकम होगी भाई, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट इनकम होगी, किस साइड जाएगा? क्रेडिट की साइड ट्वेल्व थाउजेंड। देखो इतना तो हम पढ़ चुके कि हमें समझ में आ रहा है कि क्या खर्चा क्या इनकम, फिर भी कंफ्यूजन है तो भाई ये फॉर्मेट बैठ के रट लो, सीधी सी बात है, ठीक है। उसके अलावा कुछ नहीं बचता फिर। सन्ड्री इनकम, इनकम क्वेश्चन ने खुद बोला क्रेडिट होगा six thousand, indirect expenses two one double zero, printing and stationery one five double zero, carriage outward twenty thousand, office expenses sixteen thousand, fire insurance premium eighteen thousand, Telephone expenses thirteen five hundred, establishment expenses two five double zero, miscellaneous expenses seven one double zero, उसके बाद discount received six two double zero, received discount receive किया ना तो इनकम होगी, क्रेडिट हो जाएगा। ट्रैवलर सैलरी सिक्सटी थाउजेंड, अब यहाँ स्पेस नहीं है, अब हमारे पास स्पेस है। Traveller salary sixty thousand, repair four three double zero. देखो फॉर्मेट ना थोड़े से बढ़े जाएंगे तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। उसके बाद कमीशन क्रेडिट हो जाएगा टू थाउजेंड, टू थाउजेंड, ठीक है। ये अपने पास कंप्लीट हो गया। अब हमें क्या करना है, टोटल मारना है। यहाँ पे टोटल करेंगे, क्रेडिट का अलग करेंगे, डेबिट का अलग करेंगे। पहले क्रेडिट का कर लो, seven six nine double zero, three triple zero, seven lakh sixty nine thousand, twelve thousand, six thousand, six two double zero and two thousand. Total आ रहा है अपने पास seven nine five two double zero. अलग से लिख लेना भाई टोटल किसी और जगह पे, ठीक है। उसके बाद twelve thousand, three thousand, five thousand, five eight double zero, fourteen two hundred, one two double zero, seven thousand, thirty thousand, two one double zero, one five double zero, twenty thousand, sixteen thousand, eighteen thousand, thirteen five hundred, two five double zero, seven one double zero, sixty thousand and four three double zero. Total आ रहा है अपने पास two two three two double zero, ठीक है। अब अपने पास टोटल कौन सा ज्यादा है, टोटल अपने पास हमें दिख रहा है क्रेडिट का ज्यादा है, तो क्रेडिट का ज्यादा है, क्रेडिट का टोटल लिख लेंगे seven nine five two double zero, seven nine five two double zero. इसमें से माइनस कर देंगे ये two two three two double zero, तो बैलेंस कितना आ जाएगा अपने पास, five lakh seventy two thousand का बैलेंस बचेगा यहाँ पे। और ये क्या हो जाएगा अपने पास, नेट प्रॉफिट हो जाएगा। क्या लिखेंगे, टू नेट प्रॉफिट। और ये कहाँ ट्रांसफर होगा, ट्रांसफर टू, कहाँ ट्रांसफर करेंगे, कैपिटल अकाउंट में, ट्रांसफर टू कैपिटल अकाउंट। तो इस तरह से हमें अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर था। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के ऊपर। अब यहाँ पे ना एक नया कंसेप्ट आ रहा है, calculate the amount of gross profit, operating profit.
ये वाला जो टॉपिक है ना, ये इसने बुक में नहीं समझाया कहीं भी, लेकिन क्लास ट्वेल्थ में इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि वहां पे ना अपने पास दो रेशियो निकलते हैं। क्लास ट्वेल्थ में जाओगे ना तो operating profit ratio and the operating ratio, वहां पे काम आएगा ये, तो इसे यहीं पे पढ़ लो वरना ट्वेल्थ में दिक्कत आएगी। क्वेश्चन सिर्फ एक या दो है इस कंसेप्ट के ऊपर, लेकिन आगे फिर दिक्कत करता है ये। Net profit on the basis of the following balances extracted from the books of Messrs Rajeev and Son for the year ended 31 मार्च 2023। तो हमें ट्रेडिंग ग्रॉस प्रॉफिट का पता है, नेट प्रॉफिट का पता है, हम ट्रेडिंग पी एंड एल से निकाल लेते हैं। सर ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट कहाँ आता है, इसे देखेंगे। पहले हमें जितना आता है हम उतना करते हैं, हमें ग्रॉस प्रॉफिट का पता है, हम trading account से बना सकते हैं। पेंसिल निकाल लो और पेंसिल को साथ रखना। देखो मेरे साथ लिखते रहो। ओपनिंग स्टॉक कहाँ जाएगा, ट्रेडिंग में डेबिट। लिखते रहना भाई साथ साथ, अदरवाइज जब आप क्वेश्चन करोगे ना, अभी तो बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन आ रहे हैं, बाद में तीन तीन चार चार स्लाइड के तो क्वेश्चन है नेक्स्ट चैप्टर में, वहां दिक्कत आएगी, तो आदत अभी डालो। ट्रेडिंग में क्रेडिट, नेट परचेज ट्रेडिंग में डेबिट। अभी लिखते हुए चलो, मेरे साथ साथ लिखते हुए चलो। नहीं लिख पा रहे कि सर डेबिट होगा क्रेडिट, तो एक काम करो इतना लिख लो, इससे भी बात बन जाएगी हमारी अभी के लिए। ओपनिंग स्टॉक कहाँ जाता है, trading account में, नेट सेल्स trading account में, नेट परचेज trading account में, डायरेक्ट एक्सपेंसेस ट्रेडिंग में, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस कहाँ जाएगा, पी एंड एल में, selling and distribution P and L के अंदर, loss due to fire also to P and L and closing stock trading account में जाएगा। ठीक है, जब आप क्वेश्चन करने लगोगे ना, इतना फ्लुएंट हो जाओगे आप कि आप जल्दी जल्दी लिख पाओगे कि कौन सा आइटम कहाँ जा रहा है। देखो हमें तो पता है कहाँ जाएगा, काफी टाइम हो गया पढ़ाते हुए तो पता है, आपकी भी हैबिट हो जाएगी कुछ दिन के बाद जब आप करोगे। ठीक है ना। सो, सबसे पहले हमें पता है ट्रेडिंग कैसे बनता है, हम ट्रेडिंग कर लें। ठीक है, चाहे तो यहीं पे ही लिख, चलो अलग अलग ही कर लो trading account, इसके बाद हम इकट्ठा करा देंगे। Trading account for the year ending thirty first March, particulars amount, particulars amount. सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक trading account में किस साइड आता है, डेबिट साइड लिख दो भाई। To opening stock debit side आएगा, कितनी वैल्यू है इसकी, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। ठीक है, टिक करते रहना भाई साथ साथ। नेट सेल्स क्रेडिट साइड जाएगा eleven lakh, net purchase is six lakh, debit side आता है ये।
डायरेक्ट एक्सपेंसेस डेबिट की साइड आता है, सिक्सटी थाउजेंड का है। इसके अलावा और कोई आइटम अपने पास ट्रेडिंग का? हाँ है, एक क्लोजिंग स्टॉक अपने पास सेवेंटी थाउजेंड का। टोटल कर लो और यहाँ पे बैलेंस लिखेंगे। तो मेरे को तो साफ साफ दिख रहा है कि क्रेडिट का टोटल ज़्यादा अपने पास, ये कितना है? इलेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड। कितना है ये? Eleven lakh seventy thousand. Eleven seventy से माइनस कर देंगे कितना? एक तो fifty thousand, six lakh and sixty thousand. तो बैलेंस कितना बच जाएगा? फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का क्या आ जाएगा अपने पास? ग्रोस प्रॉफिट आ जाएगा। To gross profit transfer to profit and loss account, ठीक है, ये हो गया अपने पास। अब यहीं पे ही प्रॉफिट एंड लॉस कर ले। ऑपरेटिंग प्रॉफिट का कंसेप्ट मैं आपको बताऊंगा, अभी रुक जाओ, मैं वो बताऊंगा कैसे करना है। पहले आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट करो मेरे साथ, ठीक है। फॉर्मेट वही पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट। तो अपने पास ये जो प्रॉफिट था वो यहाँ आ जाएगा by gross profit transfer from P and L account, transfer from P and L account, from trading account, trading account से आ रहा है टू पी एंड एल अकाउंट। कितना आ रहा है अपने पास? फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का, फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस फोर्टी फाइव थाउजेंड, खर्चा है डेबिट आएगा, to administration expenses forty five thousand, selling and distribution expenses sixty five thousand, loss by fire twenty thousand, total तो क्रेडिट का ही ज्यादा है फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड, फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड से माइनस कर देंगे forty five thousand, sixty five thousand and twenty thousand, balance कितना बच जाएगा? थ्री लाख थर्टी थाउजेंड का बैलेंस बच जाएगा। और अपने पास ये क्या हो जाएगा? To net profit, to net profit transfer to, कहाँ ट्रांसफर करेंगे इसको? कैपिटल अकाउंट में, ठीक है, कैपिटल अकाउंट में हम ट्रांसफर कर देंगे। तो इतना हमने पढ़ा था, इतना हमने कर लिया, ये हमने पढ़ा था ना अभी तक ट्रेडिंग पी एंड एल, ये हमने कर लिया। तो मतलब क्वेश्चन के हमने दो पार्ट कवर कर लिए, कौन कौन से कवर कर लिए? एक तो हमने ग्रोस प्रॉफिट कवर कर दिया, एक हमने नेट प्रॉफिट कवर कर दिया। सर इस ऑपरेटिंग प्रॉफिट को कैसे कैलकुलेट करें? तो मेरे साथ में एक फॉर्मेट बनाओ पहले तो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का एक नया फॉर्मेट बनाओ मेरे साथ अपनी नोटबुक में। ये आपकी बुक में नहीं है, मैं करा रहा हूं, करो इसको। ये वही पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट है, तो यहाँ पे अपने पास क्या आता है? बाई ग्रोस प्रॉफिट, ठीक है। यहां लिखो टू ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, यहां लिखो बाई ऑपरेटिंग इनकम।
अमाउंट कुछ भी हो, हमें नहीं पता भी कितनी अमाउंट है, टोटल करेंगे, जो भी आएगा उससे डेबिट का टोटल माइनस करेंगे और यहाँ पे जो बैलेंस आएगा उसे हम क्या बोलेंगे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट। और इसे यहीं पे लिख लेंगे बाई ऑपरेटिंग प्रॉफिट। ये पी एंड एल अकाउंट ही कंटिन्यू हो रहा है, ये जो अमाउंट आई थी इसे हम यहाँ लिख देंगे। उसके बाद यहाँ लिखो by non operating income to non operating expenses और यहाँ आ जाएगा अपने पास फिर to net profit. Sir loss का क्या करेंगे, वो अंडरस्टूड है। देखो भाई हमें ना जनरली जब हम लेके चलते हैं तो प्रॉफिट के बेस पे लेके चलते हैं, अंडरस्टूड है। अगर मान लो लॉस है तो फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू ग्रोस लॉस, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, by operating loss to operating loss. मत लिखना इसको लॉस वगैरह को, ये अपने सिलेबस में जनरली क्वेश्चन नहीं है इसके ऊपर। अगर नहीं, अगर कह रहे हो नहीं सर लिखना है हमें तो लिख लो बाई नेट लॉस, ठीक है। लॉस जनरली कंसिडर हम करके नहीं चलते, ऑपरेटिंग प्रॉफिट वाले केस में जनरली क्वेश्चन नहीं मिलता हमें, ठीक है। अगर लग रहा है आपको नहीं सर हो सकता है तो लिख लो भाई, ठीक है। तो एक टाइम पे या तो लॉस ही होगा या फिर प्रॉफिट ही होगा, ध्यान रखना इस बात का, दोनों एक साथ नहीं हो सकते, ठीक है। तो ये अपना फॉर्मेट हो जाएगा। एक नया फॉर्मेट आ गया किसका, जब हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट कैलकुलेट करना है, फॉर्मेट हो गया, ठीक है। देखो सर ये ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्या, ऑपरेटिंग इनकम क्या, अभी तक हमने ना दो तरह के खर्चे पढ़े, हमने अभी तक दो तरह के खर्चे पढ़े थे। एक्सपेंसेस ना हमने दो तरह के पढ़े थे, कौन कौन से, ट्रेडिंग, सॉरी ट्रेडिंग में क्या आता अपने पास, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, फैक्ट्री से रिलेटेड खर्चे थे वो कहाँ चले गए, ट्रेडिंग में। उसके बाद ना इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हमने पढ़ा था सर, वो आपने बताया था कि सारे खर्चे कहाँ जाते हैं, पी एंड एल में जाते हैं, ठीक है। अब ना इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस दो तरह के होते हैं, एक तो ऑपरेटिंग खर्चे, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, एक होते हैं नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। ऐसे इनकम होती है operating income and the non operating income, ठीक है। Operating expenses and the non operating expenses. Sir operating expenses क्या होते हैं भाई, ऑपरेट करना। सर किसे ऑपरेट करना, ऑपरेट करने का मतलब चलाना, किसे चलाना, बिजनेस को चलाना। वो एक्सपेंसेस एक्सपेंसेस वो लिखना मत कुछ भी, ये सब समझाने के लिए, अगर नहीं लग रहा है कि नहीं सर थोड़ा लिख लेते हैं, लिख लो। एक्सपेंसेस वो एक्सपेंसेस जो बिजनेस को चलाने के लिए जरूरी है, जो बिजनेस की रनिंग के लिए जरूरी है। मतलब अगर हमें बिजनेस को चलाना है तो ये खर्चे होंगे ही होंगे, वो है अपने पास ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, या फिर डे टू डे नेचर से related expenses, day to day nature से रिलेटेड, या फिर वो खर्चे जो रेवेन्यू जनरेट करने में हेल्प करते हैं। ठीक है, याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, इसे लिखने की कोई जरूरत नहीं है, मैं बताऊंगा हो जाएगा, क्वेश्चन समझा दूंगा आ जाएगा। ठीक है, डे टू डे नेचर से रिलेटेड हो, रेवेन्यू जनरेट करने में हेल्प करते हो, ठीक है, या फिर जो बिजनेस की रनिंग में इंपॉर्टेंट हो, वो सारे खर्चे क्या है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है। तो सर नॉन ऑपरेटिंग क्या होंगे, वो खर्चे जो ऑपरेटिंग नहीं है। Expenses which are non operating, which are not operating. ठीक है, वो खर्चे जो ऑपरेटिंग नहीं है वो सारे खर्चे क्या हो जाएंगे, non operating. Sir non operating के एग्जांपल और ऑपरेटिंग के एग्जांपल क्या हो गए, देखो मैं आपको एग्जांपल देता हूं, फॉर्मेट के ऊपर आ जाओ एक बार। ये अपना फॉर्मेट था ना, यहाँ पे जो भी ऑफिस एक्सपेंसेस है, ये जो आपने ऑफिस एक्सपेंसेस लिखा, ये ऑपरेटिंग खर्चे जरूरी है चलाने के लिए। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस, ये सारे खर्चे ऑपरेटिंग है, जरूरी है बिजनेस को चलाने के लिए। तो सर नॉन ऑपरेटिंग क्या है, नॉन ऑपरेटिंग आया जैसे अपने पास loss on sale of asset, asset को बेच के नुकसान हुआ, क्या इससे बिजनेस चलेगा? हमारा काम एसेट को बेचना थोड़ी ना है, हमारा काम तो क्या है, एसेट को यूज करना है। डोनेशन एंड चैरिटी, अगर आप डोनेशन नहीं दोगे तो क्या बिजनेस नहीं चलेगा? चलेगा। ठीक है, जैसे अपने पास इसमें और कुछ लिखा हुआ है, और तो इसमें कुछ नहीं है। ठीक है, तो ये अपने पास कैसे क्या आ गया अपने पास, ये नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आ गए। दो एग्जांपल मैंने आपको दे दिए, डोनेशन एंड चैरिटी। भाई डोनेशन नहीं दोगे तो भी बिजनेस चलेगा आपका, loss on sale of asset हुआ तो भी बिजनेस चलेगा। तो वो खर्चे जो बिजनेस को चलाने के लिए जरूरी नहीं है वो सब क्या हो गए, नॉन ऑपरेटिंग। और इसके अलावा जो कुछ लिखा हुआ सारे क्या अपने पास ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है। तो सर ये जो क्वेश्चन अभी हम कर रहे थे, कौन सा, ये वाला क्वेश्चन जो हमने अभी किया क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसके अंदर ऑपरेटिंग कैसे आए? अच्छा मैं आपको दो फॉर्मूले और लिखवा दूं, फॉर्मूले और लिखवा दूं मैं दो, देखो वो आपको काम आ जाएंगे। इलेवेंथ नहीं तो ट्वेल्थ में तो जरूर काम आएंगे, इलेवेंथ नहीं तो ट्वेल्थ में तो काम आएंगे। लिख लो भाई मेरे साथ। ऑपरेटिंग प्रॉफिट को कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला और लिखो, मैं आपको दो फॉर्मूले लिखवा देता हूं, दोनों ही लिख लो। अगर आपको ग्रॉस प्रॉफिट गिवन है, क्या गिवन है, ग्रॉस प्रॉफिट, तो ग्रॉस प्रॉफिट के अंदर प्लस कर लो ऑपरेटिंग इनकम, प्लस कर लो ऑपरेटिंग इनकम, माइनस कर दो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, माइनस कर दो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, क्या निकल के आ जाएगा, ऑपरेटिंग प्रॉफिट। या फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट को दूसरी तरह से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर अपने पास नेट प्रॉफिट है तो, तो नेट प्रॉफिट है तो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को क्या कर लो, प्लस कर लो, एंड माइनस कर लो नॉन ऑपरेटिंग इनकम। ये दो फॉर्मूले और लिख के छोड़ दो, ठीक है। इन, इनसे भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं अपने पास क्या, क्या कैलकुलेट कर सकते हैं हम, हम कैलकुलेट कर सकते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ठीक है, क्लियर है। चलो अब जो लास्ट क्वेश्चन हमने किया इसके अंदर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट कैलकुलेट कर ले, ठीक है। देखो कैसे करें, मैं आपको दोबारा ही करा रहा हूं सारा। ट्रेडिंग तो हमने कर ही लिया था ना, तो मैं पी एंड एल दोबारा करा रहा हूं। अपना ग्रोस प्रॉफिट कितना आया था, ग्रोस प्रॉफिट आया था फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का, बाई ग्रोस प्रॉफिट फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का ग्रोस प्रॉफिट आ गया, ठीक है। अब हमें खर्चे लिखने कौन से ऑपरेटिंग कौन से नॉन ऑपरेटिंग, तो एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस ऑपरेटिंग होता है sir, selling and distribution expense operating होता है, loss due to fire sir non operating है, आग लगना हमारा बिजनेस थोड़ी ना है, आग लग जाना हमारा कोई बिजनेस थोड़ी ना है, ये क्या हो जाएगा अपने पास नॉन ऑपरेटिंग हो जाएगा। तो ये दोनों खर्चे ऑपरेटिंग हुए, लॉस ड्यू टू फायर अपने पास नॉन ऑपरेटिंग हुआ, ठीक है। तो यहां लिखेंगे to administration expense to selling and distribution expense, कितना आ जाएगा forty five thousand, sixty thousand, forty five, अच्छा सिक्सटी फाइव पे forty five thousand and sixty five thousand total कर लो फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड। इस फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड से माइनस कर देंगे कितना forty five thousand and sixty five thousand, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना आ जाएगा, बैलेंस बचेगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड का बैलेंस बचेगा, और ये क्या हो जाएगा अपने पास ऑपरेटिंग प्रॉफिट बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। ये आ गया थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड का। उसके बाद अब हम इसको यहां पे लिखेंगे बाई ऑपरेटिंग प्रॉफिट थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। एक नॉन ऑपरेटिंग खर्चा था, क्या था अपने पास, लॉस ड्यू टू फायर, यहां लिखेंगे to loss due to fire, कितने का है भाई loss due to fire, twenty thousand का, माइनस कर देंगे और अपने पास आ जाएगा नेट प्रॉफिट कितने का, थ्री लाख थर्टी थाउजेंड का। तो इस तरह से भी कर सकते हैं हम अपने पास। ये तो अपने हमने जो पहले पढ़ा था वो था। अब अगर आपको ऑपरेटिंग भी साथ में निकालना है तो आप ऐसे कर सकते हो, या फिर आप फॉर्मूला यूज कर सकते हो। फॉर्मूले में कैसे करोगे चलो मैं बता ही देता हूँ, क्योंकि क्वेश्चंस कम है ना भाई हमारे पास, एक या दो क्वेश्चन ही है इस टॉपिक के ऊपर, प्रैक्टिस कर ही नहीं सकते हम, ठीक है। देखो सो ग्रोस प्रॉफिट से अगर हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालना है, क्या निकालना है हमें, ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालना है, तो कैसे करेंगे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाएगा ग्रोस प्रॉफिट, ग्रोस प्रॉफिट कितना है अपने पास, आ, ये रहा ना four lakh sixty thousand, four lakh sixty thousand के ग्रोस प्रॉफिट से हम ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को माइनस कर लेंगे forty five thousand and sixty five thousand, कितना आ जाएगा? थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। या फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट हम कैलकुलेट कर सकते हैं नेट प्रॉफिट से। नेट प्रॉफिट कितना था अपने पास? थ्री लाख थर्टी थाउजेंड, उसके अंदर प्लस कर देंगे नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस ट्वेंटी थाउजेंड, तो कितना आ जाएगा? थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। चाहे कोई भी फॉर्मूला यूज करो, चाहे कैसे भी करो, फॉर्मेट बना के करो, चाहे इस फॉर्मूले से करो, कैसे भी करो, आंसर सेम आना आपका three lakh fifty thousand operating profit. मैंने आपको बहुत ज्यादा एक्सप्लेन कर दिया, इतने की रिक्वायरमेंट नहीं थी, ठीक है, बस इतना बहुत है, इतना याद रखना, क्लास ट्वेल्थ में क्वेश्चंस बन जाएंगे आपसे। और एक ये क्वेश्चन और ऑपरेटिंग प्रॉफिट का, इसके अलावा ऑपरेटिंग प्रॉफिट का कोई और क्वेश्चन नहीं है आपका। Calculate the operating profit from the following. देखो फॉर्मेट बनाना मैंने आपको बता दिया कैसे करना है। अब यहाँ पे ना एक्चुअली नेट प्रॉफिट गिवन है, नेट प्रॉफिट गिवन है, ग्रॉस प्रॉफिट होता तो मैं आपको फॉर्मेट से करा देता, लेकिन यहाँ पे क्या गिवन है? नेट प्रॉफिट, तो हमें इस क्वेश्चन को फॉर्मूले से सोल्व करना पड़ेगा, ठीक है। सो फॉर्मूला क्या था हमारे पास? नेट प्रॉफिट से फॉर्मूला क्या था? अरे नेट प्रॉफिट था ना अपने पास, ऑपरेटिंग प्रॉफिट करने का फॉर्मूला फ्रॉम नेट प्रॉफिट, तो वो था अपने पास net profit plus non operating expenses, non operating expenses minus non operating income, ये था ना अपने पास फॉर्मूला। ठीक है सर, नेट प्रॉफिट है अपने पास पांच लाख का, लिख लो भाई, नेट प्रॉफिट है अपने पास पांच लाख का, इतना हमें आता है, इतना हम लिख सकते हैं। अच्छा, अब नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कौन कौन से, या फिर नॉन ऑपरेटिंग इनकम पहले लिख लो। Dividend received is a non operating income, dividend received is a non operating income. अगर आपको डिविडेंड रिसीव ना भी हो तो भी आपका बिजनेस चलेगा। Loss on sale of furniture is a non operating expense, क्या है ये non operating expense. Loss by fire हमने लास्ट क्वेश्चन में देख लिया था, क्या ये नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस है। सैलरीज सर ऑपरेटिंग है, ये तो देना जरूरी है। Interest on loan from bank sir ये नॉन ऑपरेटिंग है, अगर हम लोन ना भी ले तो भी हमारा बिजनेस चलेगा। Rent received sir, rent received non operating income, भाई आपका काम थोड़ी ना है कि रेंट वगैरह को लेना या देने का, ये तो नॉन ऑपरेटिंग है भाई। रेंट रिसीव किया तो ये क्या हो जाएगा, नॉन ऑपरेटिंग इनकम हो जाएगा, लेकिन रेंट पे करना आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, ध्यान रखना। डोनेशन दे दिया आपने तो ये क्या हो जाएगा, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस हो जाएगा। अरे डोनेशन नहीं भी दोगे तो भी बिजनेस चल रहा है आप, ठीक है। तो हमारे पास दो इनकम आई, नॉन ऑपरेटिंग इनकम में दो इनकम आई, कौन कौन सी, donation dividend received six thousand and the rent received twenty four thousand, ठीक है। तो इसे ऐसे लिख ले यहाँ पे, ब्रैकेट बंद करो, एक नया ब्रैकेट ओपन करो, माइनस का साइन लगाओ, नॉन ऑपरेटिंग इनकम में आ गया अपने पास सिक्स थाउजेंड एंड ट्वेंटी फोर थाउजेंड।
और नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में क्या है, loss on sale of furniture 12,000, loss by fire 50,000, उसके बाद आ जाएगा interest on loan from bank 10,000 and अपने पास आ जाएगा डोनेशन 5100। तो ये चार हो गए अपने पास नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस और वो दो हो गई नॉन ऑपरेटिंग इनकम। फॉर्मूला हमने पहले ही देख लिया था। अच्छा पहले पुट कर लो, 5 lakh plus non operating expenses का टोटल कितना हो जाएगा? अरे नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस का टोटल कितना आ जाएगा? नॉन ऑपरेटिंग इनकम कर ले पहले, कितना आ जाएगा? 30,000, ये तो मेरे को डायरेक्ट ही हो गया। 12,000, 50,000, 10,000 एंड 5100, 77,100, ये क्या आ जाएंगे नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। तो 5 lakh plus 77,100 minus 30,000, कितना बैलेंस बच जाएगा? 547100 बैलेंस बच जाएगा। और ये क्या हो जाएगा अपने पास? ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाएगा। देखो थोड़ा सा नया कंसेप्ट है, दो ही क्वेश्चन है, तो हो सकता है आपको थोड़ी कंफ्यूजन रहे, लेकिन क्लास ट्वेल्थ में बहुत क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, हमने कैसे किया मैं फिर बता देता हूँ। नेट प्रॉफिट के अंदर नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हमने क्या किए, प्लस किए, नॉन ऑपरेटिंग इनकम हमने माइनस किए। हमने यहाँ पे कैटेगरी पहले ही बना दी थी कि कौन से नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है और इनकम, ये दोनों इनकम थी और ये अपने पास एक्सपेंसेस आ गए। ठीक है, फॉर्मूले में पुट किया, आंसर निकाल लिया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ गया। अब अपने पास नेक्स्ट कंसेप्ट स्टार्ट होता है बैलेंस शीट। बैलेंस शीट देखो आपकी बुक में ना दो बातें बोली हुई है कि बैलेंस शीट का फॉर्मेट ना एज पर लिक्विडिटी करना है और as per order of permanence करना है। As per order of liquidity, order of liquidity and the order of permanence, order of permanence, ये दो बातें बोली हुई है। भाई मेरे व्यू से इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बैलेंस शीट को मैच कर दो वो बड़ी बात है। ठीक है, बैलेंस शीट हमने चैप्टर 6 में किया था ना, बैलेंस शीट अगर आपको याद है तो चैप्टर 6 में जब हम accounting इक्वेशन कर रहे थे तो बैलेंस शीट का थोड़ा बहुत हमने वहां पढ़ा था। हम यहाँ पे लिख, लिखते थे liabilities and equity and liabilities, ठीक है, लायबिलिटीज एंड कैपिटल लिखते थे हम, इक्विटी नहीं, कैपिटल एंड लायबिलिटीज। और यहाँ अपने पास एसेट्स आते थे, चैप्टर 6 में हमने किया था accounting इक्वेशंस के अंदर। ठीक है, उसका प्रॉपर फॉर्मेट अपने पास आ गया। तो फॉर्मेट में क्या क्या आता है देखो, सबसे पहले लिखा इन्होंने करंट लायबिलिटीज। करंट लायबिलिटी में bank overdraft, bills payable, sundry creditor, outstanding expense, unearned income. Non current liabilities में लोन्स, उसके बाद कोई रिजर्व्स आ गए अपने पास, जैसे, जैसे हमने प्रॉफिट को अलग किया कहीं। कैपिटल में नेट प्रॉफिट ऐड करना है, ड्रॉइंग लेस करनी है, इनकम टैक्स माइनस करना है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम माइनस करना है क्योंकि ये ड्रॉइंग ही है। उसके बाद यहाँ आते हैं करंट एसेट्स, कैसेट अपने पास बहुत सारे करंट एसेट्स हो गए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आ गई, नॉन करंट एसेट्स आ गए। तो इन्होंने ये जो फॉर्मेट किया ना, ये कौन सा ऑर्डर है, ये ना अगर हम इसको ऐसे देखें तो ये ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी है। कौन सा ये ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी में, ठीक है।
ठीक है ना, ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी आ गया। और यहाँ पे ना एक दूसरी बात देखो, यहाँ पे इन्होंने वर्ड यूज किया एज एट। क्या वर्ड यूज किया? As at. बैलेंस शीट एक स्पेसिफिक डेट को बनती है, बैलेंस शीट एक स्पेसिफिक डेट को बनती है। वहीं ट्रेडिंग और P and L for the year बनते हैं, फॉर द ईयर बनते हैं। तो वहाँ पे हम for the year ending word use कर रहे हैं और यहाँ पे हम क्या वर्ड यूज करेंगे? एज एट, किस दिन हम बना रहे हैं, ठीक है। जनरली ईयर एंड के ऊपर ही हम इसे बनाते हैं। सो, आपको ना ये ऑर्डर मेंटेन करना है। अगर क्वेश्चन ने बोला तो, अगर आपके टीचर ने क्वेश्चन में लिख दिया कि maintain the order of liquidity, इस तरह से लिखना है। कहने का मतलब क्या है, पहले करंट लायबिलिटीज लिखेंगे, फिर नॉन करंट लिखेंगे, फिर रिजर्व, फिर कैपिटल। उसके बाद यहाँ लिखेंगे पहले current assets, investment, non current assets. अगर ऑर्डर ऑफ परमानेंस हो तो सर तो हमें कैसे करना है, फिर पहले नॉन करंट एसेट्स आएगा, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आएगी, करंट एसेट्स आएँगे, कैपिटल आएगा पहले, फिर रिजर्व, फिर नॉन करंट लायबिलिटी, फिर करंट लायबिलिटी। मतलब इसका एकदम अपोजिट उल्टा हो जाएगा। तो अब हम क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर 14, पेंसिल निकाल लो और मेरे साथ साथ लिखते रहो। सबसे पहले following is the trial balance of Shri Damodar Prasad as at 31 March 2020। Prepare, हमें क्या करना है, trading account बनाना है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट करना है और साथ में बैलेंस शीट भी करके देनी है, ठीक है। और क्लोजिंग स्टॉक कितना अपने पास यहाँ पे 22,000 का, तो ये अपने पास स्टॉक है 1/4/2019 को, ये अपने पास ओपनिंग स्टॉक होगा क्योंकि अपने पास 31 मार्च क्लोजिंग है, तो 1/4 क्या होगा, ओपनिंग trading account में आएगा, परचेजेस trading account में आएगा, वेजेस डायरेक्ट खर्चा ट्रेडिंग में आएगा, रिटर्न इनवर्ड ट्रेडिंग में आएगा, कैरिएज ऑन परचेज ट्रेडिंग में आएगा, ठीक है। नाउ कैरिएज ऑन सेल्स कहाँ जाएगा अपने पास, पी एंड एल में जाएगा, office salary P and L, rent rates and taxes P and L, cash अपने पास एसेट है, कैश क्या है, एसेट है, बैलेंस शीट में जाएगा, बैंक बैलेंस बैलेंस शीट में जाएगा, एसेट है ये। बैड डेट्स क्या अपने पास पी एंड एल में जाएगा, debit side, discount allowed P and L, land and building asset है, बैलेंस शीट, स्कूटर एसेट है, बैलेंस शीट, स्कूटर के ऊपर खर्चा किया P and L, bills receivable asset है, बैलेंस शीट, कमीशन अब अपने पास ये क्या है, डेबिट है, यहाँ पे डेबिट बैलेंस बोला ना ऊपर, डेबिट है, तो ये किस साइड जाएगा, पी एंड एल में debit side. Sundry debtor asset है, balance sheet, interest on X loan, जो एक्स का लोन है, हमने देखो यहाँ पे क्रेडिट साइड ना लोन लिया, लोन फ्रॉम एक्स, तो ये लाइबिलिटी हो गई, ये अपने पास क्या हो गई, लाइबिलिटी हो गई। लाइबिलिटी ये कहाँ जाती है अपने पास, बैलेंस शीट में। तो लाइबिलिटी के ऊपर हम इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, खर्चा है debit side P and L में। ड्रॉइंग कैपिटल से माइनस करेंगे बैलेंस शीट में। डिस्काउंट रिसीव्ड इनकम है P and L, return outward अपने पास कहाँ जाएगा, trading account में। Sales trading account, bills payable liability है बैलेंस शीट, क्रेडिटर्स लाइबिलिटी है balance sheet, creditors for rent, creditors ही है तो कहाँ जाएगा, बैलेंस शीट।
Capital balance sheet, commission income है पी एंड एल में। तो इस तरह से हम पहले क्वेश्चन को लिखेंगे ताकि हमें आइडिया रहे कि कौन सा आइटम कहां जाना है और कोई भी आइटम स्किप ना हो जब हम फॉर्मेट करें। ठीक है, तो आपने ये लिख लिया, ये लिख लेना भाई साथ साथ ना, पेंसिल रखना, पेंसिल से ही लिखना, कभी पेन से लिख दो तो कहीं दोबारा रिवीजन करने बैठो तो आपको पहले ही पता हो कि कौन सा आइटम कहाँ जा रहा है, कोई फायदा नहीं है। ठीक है, लिख लिया आप लोगों ने ये। देखो मैं बहुत आराम से करा, हमें trading account बनाना आता है, हमें पी एंड एल आता है, नया क्या है अपने पास, बैलेंस शीट, तो करें। तो यहाँ ना ऐसे लिखना, trading and profit and loss account, हम एक ही फॉर्मेट में दोनों करेंगे, trading and profit and loss account for the year ended, for the year ended thirty first March 2020। आपकी बुक में हो सकता है कोई और डेट हो तो वो अपना देख लेना। क्वेश्चन सेम सेम रहता है, ये अपने पास ना डेट चेंज कर देते हैं हर साल। पहले हम क्या करेंगे, trading account करेंगे। क्या करेंगे पहले हम, trading account, particular amount, particular amount. सबसे पहले क्या आएगा अपने पास, ओपनिंग स्टॉक टेन थाउजेंड का, टिक करते रहना भाई साथ साथ जो जो होता जाए, टू ओपनिंग स्टॉक टेन थाउजेंड। उसके बाद परचेजेज आया फिफ्टी एट थाउजेंड, इसको अंदर लिखना अंदर वाले कॉलम में, क्योंकि अपने पास बाद में क्या आएगा, रिटर्न वगैरह है। वेजेस है अपने पास कितने की, फोर सेवन डबल जीरो की, एक लाइन छोड़ के लिख दो, टू वेजेस फोर सेवन डबल जीरो, ठीक है, वेजेस हो गया। रिटर्न इनवर्ड, रिटर्न इनवर्ड क्या होता है अपने पास, सेल्स रिटर्न। रिटर्न इनवर्ड क्या होता है, सेल्स रिटर्न। तो यहां लिख लो पहले ही आप भाई सेल्स माइनस रिटर्न इनवर्ड लिख लो या फिर सेल्स रिटर्न लिख लो, जो भी आपको लिखना है। सो रिटर्न इनवर्ड कितना अपने पास, three five two zero, three five two zero. उसके बाद रिटर्न इनवर्ड ये सारा हो गया। Carriage on purchases two three six zero, to carriage on purchase कितना अपने पास, टू थ्री सिक्स जीरो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा अपने पास कैरिएज ऑन सेल्स, यहां से पी एंड एल आ रहा है। तो पहले हम ना सिर्फ ट्रेडिंग कर रहे हैं यहाँ पे। अब ट्रेडिंग का और कोई आइटम है यहाँ पे देखो नहीं है, इस साइड ट्रेडिंग का है, हाँ रिटर्न आउटवर्ड है कितने का, टू सिक्स डबल जीरो का, minus return outward two six double zero, minus हम बाद में कर लेंगे। उसके बाद सेल्स अपने पास कितने का, नाइनटी एट सिक्स फिफ्टी का, नाइनटी एट सिक्स फिफ्टी का सेल्स है। उसके बाद अपने पास एक क्लोजिंग स्टॉक मिले, ध्यान रखना भाई इसे भूल मत जाना, क्लोजिंग स्टॉक को twenty two thousand by closing stock twenty two thousand. यहां पे अपने पास ट्रेडिंग के सारे आइटम कंप्लीट हुए, ठीक है। टोटल करो और बैलेंस बेशक लिख दो यहाँ पे कितना आ रहा है, और आएगा अपने पास ग्रोस प्रॉफिट ही।
transfer to P and L account. कितना आएगा? 98,650 से माइनस कर लो पहले 3520, तो यहाँ से जब हम इसे माइनस करेंगे तो बैलेंस बच जाएगा 95130 net sales plus 22,000, 117130, 117130। Now पहले इसे कर लो सोल्व, 58,000 से माइनस कर लो 2600, ये आ जाएगा 55,400। ठीक है, अब 117130 से माइनस कर दो ये सारे आइटम, 10,000, 55,400, डेबिट वाले सारे आइटम माइनस कर लो, तो बैलेंस बच जाएगा अपने पास 44670, 44670। ये अपने पास ट्रेडिंग कंप्लीट हुआ। अब हम यहाँ पे लिखेंगे by gross profit transfer from, कहाँ से आया चल के ये पी एंड एल अकाउंट से, कितना आ गया भाई 44670। अब हम पी एंड एल के आइटम लिखना स्टार्ट करते हैं। कैरियज ऑन सेल्स 710, उसके बाद ऑफिस सैलरीज 4800, rent and taxes 2400, cash अपने पास बैलेंस शीट में, बैंक बैलेंस बैलेंस शीट में, बैड डेट्स कितने के बैड डेट्स अपने पास 600 के, बैड डेट्स 600 के। उसके बाद नेक्स्ट आइटम के अपने पास डिस्काउंट अलाउ कितने का 640 का। उसके बाद अपने पास आ जाएगा स्कूटर रिपेयर कितने का 850। स्कूटर रिपेयर के बाद आ जाएगा अपने पास कमीशन कितने का 1800। कमीशन के बाद आ जाएगा अपने पास इंटरेस्ट ऑन एक्स लोन 1500। ठीक है, अब आ जाओ क्रेडिट साइड। क्रेडिट साइड आया डिस्काउंट रिसीव्ड 750, उसके बाद आ जाएगा अपने पास कमीशन 1200। बस और कोई आइटम नहीं है यहाँ पे पी एंड एल का। टोटल कर लो, बैलेंस निकालो, और बैलेंस आपको पता है नेट प्रॉफिट ही निकलेगा लास्ट तक तो। ठीक है, यहाँ लिखेंगे to net profit balancing figure.
ट्रांसफर टू, कहाँ ट्रांसफर करेंगे हम इसे, कैपिटल अकाउंट में। टोटल कर लो भाई, क्रेडिट साइड का टोटल करो, 44670 प्लस 750 प्लस 1200, ये आ जाएगा 46620, 46620 माइनस कर देंगे यहाँ से हम कितना, 710, 4800, 2400, 600, 640, 850, ये आ जाएगा double three three two zero, double three three two zero. ये अपने पास क्या कंप्लीट हुआ, trading and profit and loss account अपने पास ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। ट्रेडिंग पी एंड एल अपने पास यहाँ पे ये कंप्लीट हुआ, कंप्लीट आ गया। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, अब हमें करना है बैलेंस शीट। क्या करना है, बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट करेंगे और बैलेंस शीट में क्या लिखेंगे, एज एट। क्या लिखेंगे, एज एट। कौन सी डेट को है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 को। ध्यान रखना भाई, मैं एक चीज आपको पहले ही बता देता हूं, बैलेंस शीट के अंदर डेबिट या क्रेडिट साइड नहीं होती है। बैलेंस शीट के अंदर डेबिट क्रेडिट साइड नहीं होती, मैं पहले ही बता रहा हूं। और बैलेंस शीट के अंदर जो साइड्स होती है वो होती है अपने पास liabilities and the asset side. ये साइड होती है लायबिलिटीज एंड कैपिटल और ये होती है एसेट साइड्स। ध्यान रखना इस चीज का, कभी एसेट्स को बोल दो सर डेबिट होता है एसेट्स चिपका दो इस साइड ना, ये लायबिलिटीज एंड कैपिटल है और ये वाली साइड एसेट्स है। ध्यान रखना इस चीज का, विशेष ध्यान रखना, कंफ्यूजन होगी, क्वेश्चन गलत करोगे इस चीज के ऊपर आप बाद में। क्लियर है? अच्छा, अब हमें कौन सा ऑर्डर मेंटेन करना है यहाँ पे? क्या क्वेश्चन में कुछ भी बोला कि कौन सा ऑर्डर मेंटेन करना है? नहीं बोला। कौन सा ऑर्डर लेके चले आप बताओ, कौन सा ऑर्डर लेके चले? Order of liquidity, order of permanence, कोई भी कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आंसर वही आना है, ठीक है। मैं जनरली कैसे करता हूँ क्वेश्चन को सोल्व, मेरा करने का तरीका ये है, जो दिखा लिख दिया, ठीक है। लेकिन फर्स्ट क्वेश्चन है, मैं आपको ऑर्डर ऑफ परमानेंस से करके दे देता हूँ इस क्वेश्चन को, उसके बाद हम किस ऑर्डर से चलेंगे, जो समझ में आए वही लिखेंगे। हम ऑर्डर ही मेंटेन नहीं करेंगे क्योंकि हमें आंसर ठीक करना है, ऑर्डर के पीछे नहीं भागना है हमें, ठीक है। सो मैं इसको कर रहा हूं अभी ऑर्डर ऑफ परमानेंस से, from the order of permanence. भाई किसी से भी कर लो, किसी से भी कर लो, ऑर्डर ऑफ परमानेंस से करो चाहे ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी से करो, एक दूसरे का उल्टा है। तो पहले हम एसेट्स लिखेंगे, एसेट्स ढूंढना शुरू करते हैं। सबसे पहले कैश बैंक, ये तो अपने पास सबसे नीचे आएंगे, तो यहां लिख लो फिक्स एसेट, फिक्स एसेट ढूंढो भाई पहले क्या क्या है। एक तो अपने पास लैंड एंड बिल्डिंग है ट्वेंटी थाउजेंड, लैंड एंड बिल्डिंग अपने पास एक ट्वेंटी थाउजेंड का। उसके बाद स्कूटर है अपने पास सिक्स सिक्स डबल जीरो का, स्कूटर अपने पास है सिक्स सिक्स डबल जीरो का। इसके अलावा और कुछ है अपने पास नहीं है, ये दो ही थे। अब आ जाओ करंट एसेट्स के ऊपर, एक दो लाइन छोड़ देना, मान लो कहीं से कुछ निकल आए पता नहीं चले। करंट एसेट्स, तो करंट एसेट्स में सबसे पहले परमानेंस का ऑर्डर है ना, तो परमानेंस के ऑर्डर में सबसे पहले ऊपर लिखो आप क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक आता है भाई यहाँ पे, क्लोजिंग स्टॉक ट्वेंटी टू थाउजेंड का, क्लोजिंग स्टॉक ट्वेंटी टू थाउजेंड का। इस क्वेश्चन को ऐसे कर लो, आगे इससे आगे ना मैं बहुत ईजी मेथड बता दूंगा आपको कैसे करना है। क्लोजिंग स्टॉक के बाद ढूंढो आप कैश और बैंक तो सबसे लास्ट में जाएगा, बी आर लिख लो, बी आर की वैल्यू कितनी है भाई यहाँ पे थ्री फाइव डबल जीरो, बी आर की वैल्यू है three five double zero, bills receivable three five double zero. B R के बाद आ जाएगा डेटर्स आ जाएंगे ट्वेंटी फाइव फोर हंड्रेड। नेक्स्ट आ जाएगा अपने पास ड्राइंग तो लाइबिलिटी साइड जाएगा, कैश और बैंक, अब ये दोनों ही लिखने हैं, तो पहले बैंक लिख लो और फिर कैश लिख लो। बैंक का बैलेंस कितना अपने पास, बैंक का बैलेंस सेवन एट टू जीरो एंड कैश का बैलेंस कितना है वन वन डबल जीरो। ये ऑर्डर ऑफ परमानेंस हो गया। अगर आपको ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी मेंटेन करना था तो इसका उल्टा लिखते, कैश सबसे ऊपर आता, फिर बैंक आता, फिर debtor, B R, closing stock, then scooter, land and building. मैं कह रहा हूं कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूं, अदरवाइज मैं फॉलो नहीं करता कभी भी ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी और परमानेंस को। देखो उसके बाद अपने पास आएगा, अब इस साइड आ जाओ, ऑर्डर ऑफ परमानेंस में सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, कैपिटल लिखेंगे। कैपिटल, तो कैपिटल की वैल्यू ढूंढो भाई कितनी है। कैपिटल की वैल्यू अपने पास यहाँ है फोर्टी थाउजेंड, इसको अंदर लिखना है यहाँ पे, इसके अंदर प्लस कर लो नेट प्रॉफिट, प्लस कर लो नेट प्रॉफिट। कितना नेट प्रॉफिट है भाई अपने पास, थर्टी थ्री थ्री ट्वेंटी, थर्टी थ्री थ्री ट्वेंटी अपने पास नेट प्रॉफिट है, प्लस कर लिया। उसके बाद ना ड्रॉइंग्स ढूंढो, ड्रॉइंग्स यहाँ पे कितने की, सिक्स थाउजेंड की, माइनस कर लो ड्रॉइंग सिक्स थाउजेंड और ये फाइनल वैल्यू बाहर लिख दो, ये आ जाएगा six seven three two zero, six seven three two zero अपने पास कैपिटल आ गया ये, ठीक है। नेट प्रॉफिट प्लस किया, ड्रॉइंग्स हमने माइनस की। अब इसके बाद क्या लिखेंगे भाई हम, अब हम लिखेंगे non current liabilities, non current liabilities लिखेंगे, क्योंकि रिजर्व्स तो है नहीं, नॉन करंट लायबिलिटीज के ऊपर आ जाओ। नॉन करंट लायबिलिटीज में लोन फ्रॉम एक्स है टेन थाउजेंड का, इसके अलावा और कोई नॉन करंट लायबिलिटी नहीं है, तो अब हम लिखेंगे करंट लायबिलिटी। करंट लायबिलिटी में क्या क्या आएगा अपने पास, करंट लायबिलिटी में आएगा creditors for rent five hundred, creditors for rent five hundred, sundry creditors five six double zero, एंड अपने पास और कुछ बचा? हाँ, ये बिल्स पेबल बच गया थ्री थाउजेंड का, बिल्स पेबल बच गया थ्री थाउजेंड का। अब चेक कर लो भाई, कोई आइटम तो मिसिंग नहीं है आपका, सारे हो गए। अब टोटल कर लो भाई, और ये आपकी मैच करनी चाहिए, दोनों साइड इक्वल आनी चाहिए, ध्यान रखना। तो ये टोटल आ रहा है मेरे का, ये टोटल आ रहा है eight six four two zero. Liabilities का और कर लेते हैं, तो ये आ रहा है eight six four two zero, ये अपने पास टोटल आ रहा है, दोनों इक्वल है। देखो अगर आपको लग रहा है कि हमने सब कुछ ठीक किया है, बैलेंस इक्वल नहीं आ रहा, तो अपना नेट प्रॉफिट चेक करना, ठीक है, क्योंकि जो गड़बड़ मिलेगी वो कहाँ मिलेगी, नेट प्रॉफिट में। अगर नेट प्रॉफिट गलत है तो हो सकता है चांसेस है कि आपका ग्रॉस प्रॉफिट गलत हो। तो कहने का मतलब है अगर आपकी बैलेंस शीट मैच नहीं हुई तो कहीं ना कहीं आपके क्वेश्चन में पहले आपने मिस्टेक की होगी, ठीक है। ये ऑर्डर ऑफ परमानेंस था। अगर ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी में अगर आपको करना है तो आपको इसका बिल्कुल उल्टा करना पड़ेगा, बिल्स पेबल पहले, क्रेडिटर्स उसके बाद, creditor for rent, then loan from X, ऐसे, ठीक है, ऐसे जाना पड़ेगा आपको। कोई जरूरी नहीं है order of permanence, order of liquidity, हमारा काम है कि आंसर ठीक लेके आना है, ठीक है। इसके बाद हम मेंटेन नहीं करेंगे, मैंने आपको एक क्वेश्चन करके दिखा दिया, ठीक है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद द नेक्स्ट क्वेश्चन। कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा भाई इसके बाद, ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, और नेक्स्ट वीडियो में ये चैप्टर कंप्लीट, उसके बाद करेंगे financial statement with adjustment start. Thank you.